सभी पेरेंट्स और स्टूडेंट्स को मेरी गुड मॉर्निंग। मैं मैथ लेक्चरर देवी सिंह आज आपके सामने लेकर के आया हूँ नया टॉपिक डिटर्मिनेंट्स। आज हम आपको डिटर्मिनेंट्स के बारे में बताएंगे जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है। तो डिटर्मिनेंट्स क्या होता है, इसे सॉल्व कैसे किया जाता है, सभी स्टूडेंट्स ध्यान से देखना। जो बच्चे रीडिंग कर रहे हैं प्लस वन प्लस टू में और जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, सभी के दृष्टिकोण से ये वीडियो बहुत ही आपके लिए यूजफुल साबित होगा। ध्यान से देखिए, डिटर्मिनेंट्स होता क्या है, डिटर्मिनेंट्स का नोटेशन क्या होता है। मैट्रिक्स का नोटेशन होता था ऐसे, ये आपका मैट्रिक्स का नोटेशन था, परंतु यहाँ डिटर्मिनेंट्स का नोटेशन ऐसा होता है। इसके अंदर भी जैसे मैट्रिक्स के अंदर एलिमेंट्स होते थे, इसके अंदर भी आपके यहाँ एलिमेंट्स ही होंगे, परंतु नोटेशन क्या है, डिटर्मिनेंट्स का नोटेशन ये होता है। यहाँ मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट्स में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है और इसे अलग तरीके से सॉल्व किया जाता है। यहाँ क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, एक्सपेंड the following determinants. तो इसको एक्सपेंड करना है, इस वैल्यू को निकालना है जो डिटर्मिनेंट्स के अंदर आपकी दी हुई है। ध्यान से देखिए, ये आपका जो डिटर्मिनेंट्स है, ये डिटर्मिनेंट्स आपका ये A one one first row first column, A one two, A two one, A two two. हम इसे सॉल्व कैसे करते हैं, इसे सॉल्व करने का जो तरीका होता है मैं आपको स्टूडेंट्स बता देता हूँ। हम इसकी मल्टीप्लाई इससे करते हैं, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई बाद में इससे की जाती है। तो इसी तरीके से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो डिटर्मिनेंट्स आपका सॉल्व हो जाएगा। और हम इसको लेट डेल इक्वल टू मान करके चला जाता है, let del equal to, let del equal to हम इसे मान करके चलेंगे तो ये आपका डिटर्मिनेंट्स सॉल्व हो जाएगा। अब हम इस क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं कि आपका ये कैसे सॉल्व आगे होगा। तो ध्यान से देखिए, ये हम इसको देखते हैं और फिर इसके सारे पार्ट्स को हम करेंगे। <clears throat> देखिए, determinants of A plus iota B, C plus iota D.
माइनस यहाँ से कॉमन ले लिया है, सी पॉजिटिव हो जाएगा, प्लस आयोटा डी है, ये माइनस का आयोटा डी हो जाएगा और ये ए माइनस आयोटा बी यहाँ आपका है ही। तो आप क्या करेंगे, आप इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो A plus iota B into A minus iota B. जब हम ऊपर की मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस आता है, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, क्योंकि इसके सामने भी आपका माइनस लगा हुआ है। तो C minus iota D into C plus iota D. तो इसे सॉल्व करने के लिए अब हमको क्या करना है, ये आपका आ जाएगा। देखिए इसे जब हम आगे बढ़ाएंगे तो ये A plus iota B into A minus iota B, तो ये आपका हो जाएगा A plus B into A minus B का फॉर्मूला इसमें लग रहा है, A plus B into A minus B. ये फॉर्मूला क्या होता है आपका, A square minus B square आपका ये आ जाएगा। यहाँ देखिए जब हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो करने के लिए A square minus iota square B square plus यहाँ C minus iota D into C plus iota D में भी यही फॉर्मूला यूज हो जाएगा, C square minus iota square D square. मैं आपको पहले भी कई कई बार बता चुका हूँ, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, आयोटा की फोर की वैल्यू वन होती है, आयोटा क्यूब आपका माइनस आयोटा होता है। तो ये आपको सारी बातें ध्यान रखनी है। तो ए स्क्वायर आयोटा स्क्वायर जो होता है आपका माइनस वन होता है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो वन बी स्क्वायर का मतलब बी स्क्वायर ही यहाँ आ जाएगा। सी स्क्वायर आयोटा स्क्वायर फिर माइनस वन होता है तो प्लस डी स्क्वायर, तो ये आपका आंसर आ जाएगा A square plus B square plus C square plus D square. इसी तरीके से हम जब आगे चलेंगे सेकंड पार्ट पर, ये आपका दिया हुआ है determinants of sine ten minus cos ten sine eighty cos eighty, तो इसकी मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे। जब आप इसकी मल्टीप्लाई इससे करोगे तो ये आएगा क्या, इसे ध्यान से देखिए। इसकी मल्टीप्लाई यहाँ ऐसे होगी, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई ऐसे होगी। तो देखिए साइन टेन कॉस एट्टी, जब ऊपर की मल्टीप्लाई हम करेंगे तो माइनस में आता है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, कॉस टेन साइन एट्टी, तो ये आपका एक फॉर्मूला बन जाएगा sine A cos B plus cos A sine B, sine A cos B plus cos A sine B, ये होता है आपका साइन ए प्लस बी। यहाँ ए की वैल्यू टेन है और बी की वैल्यू एट्टी है, तो sine ten plus eighty equal to sine ninety हो जाएगा। साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है, ये आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा। इससे आगे चलिए, इसी तरीके से ये थर्ड पार्ट आपका हो जाएगा और फोर्थ पार्ट भी आपका ऐसे ही हो जाएगा। कैसे, इसकी मल्टीप्लाई इससे करनी है, फिर माइनस लगा करके इसकी मल्टीप्लाई हमें इससे करनी है। जैसे टेंथ क्लास में आप इक्वेशंस को सॉल्व करते थे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, आपको ध्यान होगा। तो इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे, माइनस में इसके मल्टीप्लाई इससे करेंगे और इसे सॉल्व कर दिया जाएगा तो आपका ये आपका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से इसकी मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो ये आपका आ जाएगा log A to B dot log B to A. तो ये क्या होता है, इसे आप ध्यान से देखिए। यहाँ log A to B dot log B to A, ये आपका वन के इक्वल होता है। किसके इक्वल होता है ये? वन के इक्वल। तो ये यहाँ one minus one equal to zero आपका आंसर आ जाएगा। इससे आगे देखिए, ये आपका सेकंड क्वेश्चन है, find the value of x of the following. यहाँ एक्स की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। एक्स की वैल्यू निकालने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, जो आपको दिया हुआ है उसे आपको लेकर के चलना है। इसकी मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे। तो देखिए x minus two into two x, जब ऊपर की मल्टीप्लाई आप करोगे तो माइनस माइनस प्लस थ्री हो जाएगा into three x. Right hand side में आपका थ्री दिया हुआ ही है। टू एक्स से जब आप इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो two x square minus four x plus nine x equal to three. तो टू एक्स स्क्वायर प्लस के नाइन एक्स माइनस के फोर एक्स प्लस का फाइव एक्स आ जाएगा, इक्वल टू थ्री है, इसे लेफ्ट हैंड साइड में ले आएंगे, minus three equal to zero. तो ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनी। इसको हम फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व कर देंगे। सॉल्व करने के बाद आपकी एक्स की वैल्यू वन बाई टू और माइनस थ्री आ जाएगी। ऐसे ही आपका सेकंड पार्ट हो जाएगा। इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे, इक्वल लगा करके इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे करेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद सभी को लेफ्ट हैंड साइड में लाया जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड में लाने के बाद यहाँ एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, two x square minus six equal to zero. तो ये आ जाएगा x square equal to six by two. तो ये टू से थ्री बार कैंसिल हो जाएगा, तो x square equal to three हो जाएगा। तो एक्स इक्वल टू यहाँ प्लस माइनस थ्री का पूरा अंडर रूट निकाला नहीं जाएगा, इस वजह से x equal to plus minus under root three, ये आपका आंसर होगा। इससे आगे देखिए question number third, write the minors and cofactors each, each elements of the first column of the following determinants and evaluate the determinants in each cases. तो यहाँ आपको माइनर्स निकालने हैं। मैंने अभी आपको पहले बताया था कि हमको जब भी कोई डिटर्मिनेंट्स दिया हुआ है, चाहे वो कितने ही ऑर्डर का हो, हम उसे let del equal to, let del equal to मान करके चलते हैं। वही यहाँ किया गया इसमें।
तो let del equal to determinants of one minus three two, four minus one two, three five two. ये आपकी फर्स्ट रो है, ये सेकंड रो है, ये थर्ड रो है, ये first column, second column, third column. यहाँ ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, इसमें पूछा राइट the minors. Minors को हमेशा कैपिटल एम से डिनोट किया जाता है, माइनर्स को हमेशा कैपिटल एम से डिनोट किया जाता है और कोफैक्टर्स को कैपिटल ए से डिनोट किया जाता है मोस्टली। तो माइनर्स निकालने के लिए अब इसमें माइनर्स आपको किसके निकालने हैं, फर्स्ट कॉलम के आपको माइनर्स निकालने हैं। तो यहाँ हम M one one, M one one कैसे निकालेंगे? एम वन वन निकालने के लिए हमें करना पड़ेगा एम वन वन जो हमारा है, ध्यान से देखिए, ये है वन, ये वन है, first row first column, four नहीं है इसमें, वन है। तो एम वन वन, ध्यान से देखना, इसका मतलब है रो और पिछले वाले का मतलब होता है कॉलम। तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो फर्स्ट रो को हम यहाँ से कैंसिल कर देंगे, फर्स्ट कॉलम को कैंसिल कर देंगे, जो आपके फोर एलिमेंट्स अंदर रहेंगे इनको लिख लिया जाएगा, minus one two five two, तो ये आपके माइनर्स आ जाएगा एम वन वन का। तो इसकी मल्टीप्लाई इससे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे, तो ये आपका आएगा माइनस के टू वन जा टू, माइनस के फाइव टू जा टेन, तो ये आया आपका माइनस का टू माइनस का टेन माइनस का ट्वेल्व आ जाएगा। ये आपका एम वन वन है। इसके बाद में देखिए स्टूडेंट्स, हमको फर्स्ट कॉलम के माइनर्स आपको निकालने हैं, तो सेकंड एलिमेंट आपका फोर है, तो इसका मतलब कि इसकी पोजीशन क्या है, ये सेकंड रो में है, फर्स्ट कॉलम में है, एम टू वन है, ये क्या है, ये एम टू वन। इसमें डिटर्मिनेंट्स ऑफ सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम, सेकंड रो को कैंसिल कर दिया जाएगा और फर्स्ट कॉलम को कैंसिल कर दिया जाएगा। जो चार एलिमेंट्स आपके रिमेनिंग होंगे उनको यहाँ लिखा जाएगा डिटर्मिनेंट्स में, माइनस थ्री टू और इससे आगे फाइव और टू। डिटर्मिनेंट्स को आप क्लोज कर दोगे और फिर इसको यहाँ सिंप्लीफाई कर लिया जाएगा। माइनस थ्री की टू से मल्टीप्लाई करोगे माइनस सिक्स आएगा, इसकी मल्टीप्लाई से करोगे माइनस का टेन आ जाएगा, क्योंकि ऊपर की मल्टीप्लाई करते समय माइनस आता है, तो minus six minus ten minus के सिक्सटीन आपका हो जाएगा इस तरीके से। इससे आगे देखिए स्टूडेंट्स, अब हम माइनर्स निकालेंगे M three one. M three one के माइनर्स निकालते समय थर्ड रो आपका जो ये दिया हुआ है थर्ड रो फर्स्ट कॉलम, ये third row first column cancel हो जाएगा, ये चारों ही एलिमेंट्स लिख लिए जाएंगे, इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, और उसके बाद में आपका जो माइनर्स है एम थ्री वन, यहाँ से ये माइनस फोर आपका आ जाएगा।
अब बात आती है कोफैक्टर्स की। कोफैक्टर्स भी हमको फर्स्ट कॉलम के ही निकालने हैं। मैंने आपको बता चुका हूँ कि कोफैक्टर्स को हम कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। तो यहाँ ए वन वन, यहाँ ध्यान से देखिए, one one, first row first column cancel हो जाएगा। जब आप फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को आप कैंसिल करोगे तो ये आपका आ जाएगा जो आपका माइनर्स आया था, जो आपका माइनर्स आया था वो सेम ऐसे ही आपको निकालना है। केवल यहाँ आपको माइनर्स में और कोफैक्टर्स में केवल एक ही डिफरेंस है। यदि रो और कॉलम, यहाँ देखो रो की संख्या वन है, कॉलम की संख्या वन है, वन और वन क्या होता है टू। यदि रो और कॉलम का सम ई वन आता है, क्या आता है ई वन, तो ये यहाँ कोफैक्टर्स की वैल्यू हमारी पॉजिटिव आती है। और यदि यहाँ ए टू वन हम निकालें और इनका सम टू और वन थ्री ऑड आ जाए, क्या आ जाए सम ऑड, तो हम कोफैक्टर्स के सामने जो वैल्यू होती है उसके आगे हम माइनस लगाते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। जहाँ सम ई वन हो वहाँ पॉजिटिव वैल्यू आती है, जहाँ सम माइनस हो रो और कॉलम का, नंबर ऑफ रोज और कॉलम का, वहाँ माइनस आता है। बाकी वैल्यू माइनर्स में ऐसा कुछ नहीं होता। माइनर्स में तो ई वन हो या ऑड हो सम, तो सभी में आपको पॉजिटिव ही लिया जाता है, उसमें नेगेटिव पॉजिटिव नहीं देखा जाता। तो यहाँ इसमें हम चलेंगे, जब आप निकालोगे यहाँ से ए वन वन, तो इसका मतलब देखो वन और वन कितना हुआ, वन और वन आपका हो जाएगा टू। टू क्या है, ई वन है, तो जो आपका आया यहाँ ये आपका आ जाएगा A B square minus A C square. A two one, two और वन कितना हुआ, ये थ्री हो गया। यहाँ आपको माइनस लगाना पड़ेगा, जो माइनस है आपका एम टू वन का, इसके आगे माइनस लगाना पड़ेगा, क्योंकि टू और वन क्या हो जाएगा, ये यहाँ ये ऑड हो जाएगा। ऑड पर नेगेटिव लिया जाता है और ई वन पर ये हमेशा पॉजिटिव लिया जाता है। क्या आपका कोफैक्टर, आपका कोफैक्टर तो ये है। तो इसी तरीके से आपके सारे कोफैक्टर्स आ जाएंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। तो write the minors and cofactors of each of the elements of the following determinants and also evaluate the determinants in each cases. तो आपको माइनर्स और कोफैक्टर्स निकालने हैं, सारे एलिमेंट्स के निकालने हैं। इसका मतलब इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, पहला एलिमेंट, दूसरा एलिमेंट, तीसरा एलिमेंट, चौथा एलिमेंट। तो सभी एलिमेंट्स के आपको माइनर्स भी निकालने हैं और आपको कोफैक्टर्स भी निकालने हैं। तो सीधी सी बात देखिए, एम वन वन, इसमें नेगेटिव पॉजिटिव कुछ नहीं देखा जाता, ये आ जाएगा फाइव सेवन या थर्टी फाइव, और जब ऊपर की मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस में आता है, माइनस माइनस प्लस सिक्स हो जाएगा, thirty five plus six forty one आपका ये। अच्छा, एक बात और इसमें ध्यान से आपको देखनी है कि जब इसमें आप माइनर्स निकालोगे तो इसमें एक बात ज़रूर ध्यान रखना है, जो मैंने अभी ये आपको बताया, ये तो डिटर्मिनेंट को सॉल्व करने का तरीका था। क्या? डिटर्मिनेंट्स को सॉल्व करने का तरीका था ये। और अब क्या है, write the minors and cofactors. तो माइनर्स भी आपको लिखने हैं, को फैक्टर्स भी आपको लिखने हैं। तो देखिए कैसे करोगे आप, M one one, M one one, तो ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम आपका कैंसिल हो जाएगा, तो ये आपका कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। ऐसे ही देखिए यहाँ देखिए M one two first row second column, अब यहाँ क्या होगा, एम वन टू में आपका हो जाएगा एम वन टू, या नेगेटिव पॉजिटिव देखा नहीं जाता, first row second column cancel हो जाएगा, ये आपका थ्री आ जाएगा। कितना आ जाएगा, three. M two one second row first column cancel हो जाएगा, यहाँ ये माइनस टू आ जाएगा। फिर आगे देखिए एम टू टू, यहाँ क्या करना है आपको, second row second column cancel हो जाएगा, क्या बचा आपका, कौन सा एलिमेंट बचा, फाइव, तो ये आपका माइनस आ जाएगा एम टू टू का, तो ये आपका एम टू टू आपका आ गया फाइव। तो इसी तरीके से हम इसको कर लेंगे तो ये आपका माइनस आ जाएगा। इसी तरीके से आपका क्या होगा, को फैक्टर्स भी हम निकाल सकते हैं। को फैक्टर्स निकालने के लिए आपको हम बता देते हैं कि को फैक्टर्स कैसे आएंगे। को फैक्टर्स में हम इवन ऑड का सिस्टम देखा जाता है। यहाँ ए वन वन, ध्यान से देखना, ए वन वन, वन और वन कितना हो गया, टू हो गया। तो जो आपका माइनर आया था सेवन, यदि ये एम ए वन वन या वन और वन टू इवन नंबर हो गया तो सेवन का सेवन ही रहेगा। फिर यहाँ देखिए ए वन टू, वन और टू कितना हुआ, थ्री, ये हो गया ऑड। ऑड में हम क्या करेंगे, माइनस लगा दिया जाएगा। क्या लगा दिया जाएगा, माइनस। यदि आपका minus M one two three है तो इसका cofactor A one two minus three आपका हो जाएगा। क्या हो जाएगा, माइनस थ्री आपका हो जाएगा। ये आ गया। ए टू वन, टू और वन कितना हो गया, फिर ये थ्री हो गया, फिर ऑड हो गया, फिर यहाँ माइनस टू है, ये प्लस टू हो जाएगा। फिर यहाँ देखिए ए टू टू, फिर ये ई वन हो गया, तो जो आपकी माइनस की वैल्यू है वही आपकी को फैक्टर्स की वैल्यू भी आपकी हो जाएगी। यहाँ पर ये फाइव ही आ जाएगा। इसके बाद में क्या करना है कि आपको वैल्यू निकालनी है ए वन वन और कैपिटल ए वन वन। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है ए वन वन आपका एलिमेंट्स कितना है, और यहाँ ए वन वन ये जो कैपिटल ए वन वन है ये यहाँ को फैक्टर्स है। तो यहाँ ए वन वन आपका कितना है, ये जो फर्स्ट एलिमेंट है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में जो एलिमेंट है, मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में यहाँ का जो एलिमेंट है वो कितना है, वो आपका फाइव है। जब और को फैक्टर्स कितना है यहाँ ए वन वन का, अभी हमने निकाला ये आपका सेवन, तो five multiply by seven plus लगाइए बीच में ए टू वन, इसका मतलब सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, ये जो एलिमेंट्स आपका दिया हुआ होगा यहाँ वो यहाँ लिया जाएगा, कितना है थ्री। फिर यहाँ देखिए कितना है आगे A capital A two one, इसका मतलब A two one cofactors of two one, cofactors of two one कितना है आपका टू दिया हुआ है, तो ये तो यहाँ फाइव सेवन या थर्टी फाइव और थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, दोनों को प्लस कर दिया जाएगा तो ये फोर्टी वन आपका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से आप सेकंड पार्ट को कर सकते हो, इसमें माइनर्स और को फैक्टर्स आपके ऐसे ही निकल आएंगे। अब आपका ये थर्ड पार्ट है, इसमें केवल डिफरेंस कितना है, वो तो टू क्रॉस टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट्स था और ये आपका थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट्स है। बाकी सिस्टम आपका सेम रहने वाला है। हर एक एलिमेंट्स के माइनर्स जब आप निकालोगे एम वन वन तो वन वन ये कैंसिल हो जाएंगे, इसकी मल्टीप्लाई इससे हो जाएगी और माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे हो जाएगी, तो ये वन आ जाएगा। फिर एम वन टू, तो इसमें क्या किया जाएगा, एम वन टू में first row M one two, first row second column, first row cancel हो जाएगी, सेकंड कॉलम कैंसिल हो जाएगा। तो इसमें क्या करना है, इसमें आपका जो बाकी रिमेनिंग एलिमेंट्स जो आपके बचेंगे उसको हम यहाँ से लिख लेंगे। तो one two first row second column cancel हुआ, जीरो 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 वन, इसकी मल्टीप्लाई इससे माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे, तो ये आपका जीरो आ जाएगा। इसी तरीके से M one three, M one three क्या है, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम आपका कैंसिल हो जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई इससे माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे, तो आपका ये वन थ्री आ जाएगा। M two one, two one का मतलब second row first column cancel हो जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई इससे हो जाएगी, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे हो जाएगी। इसी तरीके से सारे माइनर्स आपके निकल जाएंगे। उसके बाद में बात आती है कोफैक्टर्स की। कोफैक्टर्स निकालने के लिए स्टूडेंट्स सीधी सी बात है, ध्यान से देखिए समझिए, मान करके चलिए आपका एम वन वन टू आ गया, आप लेट कर लो इसे, मान लीजिए मैंने फॉर एग्जांपल ये कहा है, अगर हमको यहाँ से ए वन वन चाहिए, यदि हमें को फैक्टर चाहिए तो यहाँ हम देखेंगे वन और वन क्या होता है टू, टू क्या है ई वन नंबर है, दोनों का प्लस ई वन नंबर आया, तो जो माइनस आपका दिया, दिया हुआ है वही आपका को फैक्टर्स बन जाएगा। अब मान लीजिए यहाँ आपका माइनस दिया हुआ है एम वन टू और इसकी वैल्यू दी हुई है आपकी माइनस फाइव, इसे आप लेट कर लो फॉर एग्जाम्पल के लिए, और हमें यहाँ चाहिए है A one two cofactor of one two, तो अब आपको ये यहाँ देखना है इनका सम कितना वन और टू कितना हुआ थ्री, थ्री कैसा नंबर ऑड नंबर है, यदि ऑड नंबर है ऑड नंबर पर को फैक्टर्स हमारा नेगेटिव हो जाता है तो माइनस, और ये माइनस जो आपका दिया हुआ माइनस फाइव, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो ये प्लस फाइव आपका को फैक्टर्स आ जाएगा ए वन टू का। इसी तरीके से हम सारे कोफैक्टर्स निकाल देंगे। इसमें केवल ये देखा जाता है माइनर्स जब हम सभी एलिमेंट्स के निकालते हैं वो ऑलवेज पॉजिटिव होते हैं, परंतु जो हमारा कोफैक्टर्स होता है उसमें क्या किया जाता है, जब रो और कॉलम को हम ऐड करते हैं वो इवन आता है तो पॉजिटिव लिया जाता है, यदि उन दोनों का सम रो और कॉलम्स का ऑड आता है तो वो नेगेटिव लिया जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। इससे आगे देखिए example fifth, find minors and cofactors of the elements the determinants and verify that. आपको यहाँ सभी के माइनर्स निकालने हैं, सभी के कोफैक्टर्स निकालने हैं और फिर आपको ये वेरीफाई करना है। तो आप कैसे करोगे, ध्यान से देखिए। जब आप एम वन वन निकालोगे, first row first column cancel हो जाएगा, zero five four minus seven यहाँ लिया जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई इससे माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे माइनस ट्वेंटी आया। ऐसे एम वन टू जब आप निकालोगे, one first row second column cancel हो जाएगा, six one four minus seven यहाँ ये ले, ले लिए जाएंगे, इसकी मल्टीप्लाई इससे माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे माइनस के फोर्टी सिक्स हो जाएगा। सेम सिमिलरली इसी तरीके से आपके सभी माइनर्स आपके आ जाएंगे हर एक एलिमेंट्स के। उसके बाद में बात आती है कोफैक्टर्स की। कोफैक्टर्स हम कैसे निकालते हैं, मैंने पहले भी अभी आपको बताया पिछले क्वेश्चन में कि कोफैक्टर्स निकालने के लिए हम उसे कैपिटल ए से डिनोट करते हैं, और यदि इन दोनों का सम इवन है तो ये आपका पॉजिटिव माइनर्स में होगा, पॉजिटिव एम वन वन। और यदि आपका ये ए वन टू जैसे आपको निकालना है और इनका जो समय ये ऑड है, टू और वन कितना हुआ थ्री, तो यहाँ ये माइनस में लिया जाएगा एम वन टू। बाकी सेम सिस्टम रहने वाला है। को फैक्टर्स में हमेशा इवन और ऑड का सिस्टम देखा जाता है। इससे आगे चलिए, आपको वैल्यू चाहिए किसकी, आपको इसकी वैल्यू चाहिए ए वन वन और cofactors of A three one plus A one two cofactors of A three two plus A one three cofactors of A three three. तो इनकी वैल्यूज को इसकी जगह रख दिया जाएगा। तो वन वन का मतलब है फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में जो आपका एलिमेंट होगा डिटर्मिनेंट्स वो आपका टू। इसके बाद में cofactors of A three one, A three one का को फैक्टर्स आपका आया माइनस ट्वेल्व, वैल्यू रख दी, प्लस है तो प्लस लगा दिया। A one two first row second column में जो एलिमेंट है वो यहाँ लिया जाएगा, माइनस थ्री है। उसके बाद में देखिए कैपिटल ए थ्री टू, इसका मतलब cofactors of A three two, तो ये आपका ट्वेंटी टू। इसी तरीके से ये ले लिया गया है। इसे लेने के बाद टू माइनस ट्वेल्व की मल्टीप्लाई माइनस ट्वेंटी फोर आया, Twenty two multiply minus three minus के सिक्सटी सिक्स आया, eighteen multiply by five ninety आया, माइनस माइनस के अलग ऐड कर लिए, प्लस का नाइन्टी है ही, तो माइनस के सिक्सटी सिक्स और माइनस के ट्वेंटी फाइव माइनस के नाइन्टी हो जाएंगे, प्लस के नाइन्टी, ये आपके कैंसिल हो जाएंगे, तो जीरो आपका इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ एग्जाम्पल सिक्स, ये अलग चीज़ है, इवेल्युएट बाय सोर्स डायग्राम और अदरवाइज। इसका हमें सोर्स डायग्राम बनाना है। सोर्स डायग्राम हम कैसे बनाते हैं, मैं आपको एक ब्लैक बोर्ड की तरह यहाँ आपको बता देता हूँ। सोर्स डायग्राम बनाने के लिए आपको क्या करना होता है, जो आपका फर्स्ट कॉलम होता है उसे सेम लिखते हैं, ये यहाँ लिख लिया है। फिर आपका सेकंड कॉलम है सेम लिखा जाएगा, आपका थर्ड कॉलम है सेम लिखा जाएगा, फिर आपका जो ये फर्स्ट कॉलम है इसे दोबारा यहाँ रिटर्न किया जाएगा, फिर आपका सेकंड कॉलम है इसे भी आपका दोबारा यहाँ रिटर्न किया जाएगा। उसके बाद में हम ऐसे मिलाते हैं इनको बिल्कुल सीधे स्ट्रेट, फिर इसको हम इससे मिलाएंगे, इसको हम इससे मिलाएंगे, फिर ऊपर की मल्टीप्लाई करेंगे। चलो मैं इसको क्लियर करके बता देता हूँ। One one one, A B C, यहाँ B plus C, C plus A और ए प्लस बी। उसके बाद में फर्स्ट कॉलम को दोबारा लिखा जाएगा one one one, second column को दोबारा दोबारा लिखा जाएगा ए बी सी। अब क्या करेंगे हम, इनकी मल्टीप्लाई ऐसे सीधा देखेंगे इस तरीके से, इस तरीके से, फिर इसको देखा जाएगा, फिर इसको देखा जाएगा, ऐसे ही फिर ऊपर की मल्टीप्लाई, फिर दो यहाँ एलिमेंट छोड़ दिए जाएंगे, इसकी मल्टीप्लाई ऐसे, फिर इसकी मल्टीप्लाई ऐसे, फिर इसकी मल्टीप्लाई ऐसे आपकी होगी। तो आगे देखिए, अब वन की ए की बी की मल्टीप्लाई की जाएगी तो ये क्या आ जाएगा, देखो ध्यान से देखिए, so del equal to B into A plus B, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगी, प्लस लगाएंगे ए सी प्लस ए की मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगी, फिर बी प्लस सी की मल्टीप्लाई सी से हो जाएगी। जब हम ऊपर की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपकी नेगेटिव में आएगी, तो ये नेगेटिव आता है जब ऊपर की मल्टीप्लाई हम करते हैं, तो ये आ गया। यहाँ इसकी मल्टीप्लाई जब हमने इससे की तो ये आया, इसकी मल्टीप्लाई हमने इससे की, इसकी मल्टीप्लाई इससे, तो आपका ये आ गया। कैलकुलेट किया है, ब्रैकेट को खोला है, तो इसका जो भी कुछ आएगा ये सारे कुछ एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे। सारे कैंसिल होने के बाद में आपका सोर्स डायग्राम की जो वैल्यू है वो आपकी जीरो हो जाएगी। इससे आगे देखिए आपका सेकंड पार्ट है, इसमें भी आपको क्या करना है, इसमें देखिए सोर्स डायग्राम बनाना है। सोर्स डायग्राम आपका बनेगा कैसे, तो यहाँ बात वही आती है कि डायग्राम बनाने के लिए expanding in terms of first row we have, तो यहाँ देखिए इसमें दिया हुआ है, हम ऊपर की तरफ चलते हैं। सेकंड में इवेल्युएट बाय सोर्स डायग्राम और अदरवाइज क्या किया है, expanding in terms of first row, first row से इसे क्या कर दिया गया है, एक्सपेंड कर दिया गया है। तो एक्सपेंडेशन हम कैसे करते हैं इसे मैं आपको बता देता हूँ। ये आपकी फर्स्ट रो है, आप क्या करोगे, वन है, अब वन को लेकर के वन किसके सामने है, first row first column cancel हो जाएगा, फोर की मल्टीप्लाई जेड से होगी, फोर जेड हो जाएगा, माइनस में ऊपर की मल्टीप्लाई नेगेटिव में आती है तो माइनस का सिक्स वाई हो जाएगा, ब्रैकेट को आप क्लोज करिए। अच्छा, अब ध्यान से देखिए, आपका जो ये बीच वाला एलिमेंट होता है ये हमेशा माइनस में लिया जाता है। किस में लिया जाता है, माइनस में। जब आप इसे माइनस में लोगे तो ये आपका आ जाएगा माइनस थ्री, और ये सामने किसके है, देखिए ये आपका फर्स्ट रो में है, किस में है, first row second column, two की मल्टीप्लाई जेड से हो जाएगी टू जेड, इसकी मल्टीप्लाई से हो जाएगी माइनस के सिक्स एक्स। जो ये थर्ड एलिमेंट्स है ए वन थ्री, इसे पॉजिटिव लिया जाएगा प्लस थ्री, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, टू वाई माइनस के फोर एक्स हो जाएगा। इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे, सिंप्लीफाई करने के बाद जो भी कुछ आएगा, यहाँ देखिए सिक्स वाई से सिक्स वाई कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ जो है आपका ये एटीन एक्स प्लस का है माइनस का ट्वेल्व एक्स है, तो सिक्स एक्स प्लस का हो जाएगा, प्लस के फोर जेड है माइनस के सिक्स जेड है, तो माइनस का ये टू जेड आ जाएगा। तो एक्सपेंडेशन ऐसे आपका होता है। इसके बाद देखिए इवेल्युएट, इवेल्युएट करना है मतलब डिटर्मिनेंट्स को सॉल्व करना है। डिटर्मिनेंट्स को सॉल्व करने के लिए स्टूडेंट्स हम क्या करते हैं, हम इसे पहले तो ये है लेट डेल इक्वल टू सभी डिटर्मिनेंट्स को लेट कर लिया जाता है, चाहे वो थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर का हो डिटर्मिनेंट्स या वो टू क्रॉस टू ऑर्डर का हो, तो सभी को लेट कर लिया जाएगा। इसी तरीके से आप इसे देखिए, लेट डिटर्मिनेंट्स ऑफ ये आपका मान लिया गया है। इसे मानने के बाद आपका देखो क्या होगा, expanding in terms of first row, first row से इसे एक्सपेंड कर दिया गया है। बात वही है कि पहले हम इस एलिमेंट से एक्सपेंड करेंगे, जब आप इस एलिमेंट से इसे एक्सपेंड करोगे तो ये आपका क्या आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा, देखिए ध्यान से, वन, वन को यहाँ रखा जाएगा, वन है कहाँ, फर्स्ट रो में है ये, किसमें है ये, ये आपका फर्स्ट रो में और ये आपका फर्स्ट कॉलम में। फर्स्ट रो कैंसिल हो गई, फर्स्ट कॉलम कैंसिल हो गया, six eleven ten thirty eight आपका यहाँ आ जाएगा। तो ये बीच वाला एलिमेंट आपका होता है, ये हमेशा नेगेटिव लिया जाता है, माइनस थ्री, क्योंकि इसकी जो पोजीशन है वो ऑड पोजीशन है, इसकी पोजीशन है ए वन टू, और टू और वन कितना हुआ, थ्री हुआ, तो थ्री का मतलब यह नेगेटिव लिया जाएगा। यदि इन एलिमेंट्स की जो पोजीशन होती है यदि वो सम पोजीशन पर होता है तो प्लस लिया जाता है, और माइनस पोजीशन पर होता है वो और पोजीशन पर तो नेगेटिव लिया जाता है। तो यहाँ ध्यान से देखिए तो ये आपका हो जाएगा, इस एलिमेंट से जब आप एक्सपेंड करोगे, कहाँ है ये, फर्स्ट रो में है, सेकंड कॉलम में, ये कैंसिल हो जाएगा, two thirty one, ten thirty eight यहाँ आपका आ जाएगा। उसके बाद में देखिए आप इस एलिमेंट से एक्सपेंड करोगे तो ये प्लस में फाइव आपका आएगा ही आएगा, क्योंकि इसकी पोजीशन क्या है, A one three one three four होता है, तो यहाँ आपका प्लस लिया गया है प्लस फाइव। तो यहाँ ये फर्स्ट रो थर्ड कॉलम के सामने है, कैंसिल हो जाएगा, two thirty one six eleven आपका आ जाएगा। अब क्या करना है, अब इसकी मल्टीप्लाई इससे करनी है, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे करनी है, माइनस थ्री आपका सेम रहेगा, इसकी मल्टीप्लाई इससे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे हो जाएगी, फिर इसकी मल्टीप्लाई इससे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे आपकी हो जाएगी। उसके बाद में ये सॉल्व कर लेना है। सॉल्व करने के बाद में ये seven zero two plus one one eight, ये आपका एट ट्वेंटी होता है प्लस का, एट ट्वेंटी आपका प्लस का हो जाएगा, एट ट्वेंटी ही आपका माइनस का है, ये कैंसिल हो जाएंगे, इक्वल टू जीरो आपका आंसर आ जाएगा। इससे अगला देखिए, इसको भी ऐसे ही एक्सपेंड करना है, एक्सपेंड आपके सेम है, आप किसी से भी कर सकते हो एक्सपेंड, आप फर्स्ट रो से भी एक्सपेंड कर सकते हो, आप सेक-, सेकंड रो से भी कर सकते हो, फर्स्ट कॉलम से भी कर सकते हो, सेकंड कॉलम से भी कर सकते हो, परंतु स्टूडेंट्स आप फर्स्ट रो से या एक्सपेंड कर देना, तो पहले ये एलिमेंट आ जाएगा, जिसके सामने ये एलिमेंट होता है ये कैंसिल हो जाता है, ये कैंसिल हो जाता है, इसकी मल्टीप्लाई इससे और माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे। जब आप इस एलिमेंट से एक्सपेंड करोगे तो ये रो कैंसिल हो जाएगी, ये कॉलम हो जाएगा, बी की मल्टीप्लाई ए प्लस बी से हो जाएगी, माइनस में बी सी हो जाएगा। इसके बाद में जब आप एक्सपेंड करोगे इससे तो ये फर्स्ट रो कैंसिल हो जाएगी, थर्ड कॉलम कैंसिल हो जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, और इसे आप सॉल्व कर लेना, जो कैंसिल होते हैं उनको कैंसिल कर देना, बाकी आपका answer four A B C आपका आ जाएगा। सेम ऐसे ही है, एक्सपेंड डिटर्मिनेंट्स का ऐसे ही किया जाता है। अब आप ध्यान से देखिए, एग्जाम्पल एट आपका दिया हुआ है, prove that the determinants x sine theta cos theta minus sine theta minus x one cos theta one x is independent of theta. जब आप इसे एक्सपेंड करोगे तो इसको क्या करना है, ये इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा, तो जब इसका सॉल्यूशन आएगा वो थीटा पर डिपेंड नहीं करेगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर आपका जो आंसर आएगा उसमें थीटा नहीं आना चाहिए। तो आप इसे लेट करोगे, पहले जो भी डिटर्मिनेंट्स आपका दिया हुआ है, let del equal to, let del equal to जो कुछ दिया हुआ है ये आपका आ जाएगा। उसके बाद में हम क्या करेंगे, expanding in terms of first row, R one से हमने इसे एक्सपेंड किया, फर्स्ट रो का मतलब आर वन होता है। जब हम इसे एक्सपेंड करेंगे तो फिर वही बात है, क्या आएगा, हमको एक्सपेंड करना है एक्स से पहले, किससे, एक्स से। तो ये first row first column cancel हो जाएगा, ये चारों एलिमेंट्स आपके यहाँ डिटर्मिनेंट्स में लिख दिए जाएंगे। उसके बाद में फिर आपका ये बीच वाला है, फिर आपका एक्सपेंड किया जाएगा इससे, परंतु इसकी पोजीशन क्या है, इसकी पोजीशन है A one two, A one two का मतलब थ्री, तो यहाँ ये नेगेटिव आएगा एक्सपेंड करते समय, माइनस साइन थीटा। और फिर ये देखना है ये किसके सामने, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, ये कैंसिल हो जाएंगे, ये चारों ही एलिमेंट्स आपके इस डिटर्मिनेंट्स में लिख लिए जाएंगे। इससे आगे देखिए इसी तरीके से प्लस कॉस थीटा, ये कहाँ है, ये फर्स्ट रो में है और थर्ड कॉलम में है, first row third column, first row third column ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ ये जो चार एलिमेंट्स आपके ये बचेंगे, यहाँ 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 और यहाँ, ये आपके ले लिए जाएंगे और इसकी मल्टीप्लाई इससे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे, तो ये आपका आ जाएगा। तो यहाँ देखिए जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये आपका आ जाएगा। देखिए एक्स माइनस एक्स के एक्स से मल्टीप्लाई माइनस एक्स स्क्वायर, जब ऊपर की मल्टीप्लाई हम करेंगे तो नेगेटिव आएगी, minus one, minus sine theta, इसकी मल्टीप्लाई इससे करोगे माइनस एक्स साइन थीटा, इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस में कॉस थीटा आएगा, फिर प्लस कॉस थीटा है ही, फिर यहाँ माइनस साइन थीटा के वन से करोगे माइनस साइन थीटा, ऊपर की मल्टीप्लाई करोगे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एक्स कॉस थीटा। इसे करने के बाद फिर आगे देखिए स्टूडेंट्स, फिर क्या होगा, इसे सॉल्व किया जाएगा, एक्स की मल्टीप्लाई ब्रैकेट के अंदर खोली जाएगी, साइन थीटा की मल्टीप्लाई अंदर खोला जाएगा, कॉस थीटा की मल्टीप्लाई दोनों फंक्शनों से अंदर हो जाएगी। उसके बाद में आपका ये आपका आ जाएगा। इसके बाद में क्या होगा, देखिए ध्यान से, माइनस का एक्स क्यूब है, माइनस का एक्स है, यहाँ ध्यान से देखिए इसमें और इसमें एक्स कॉमन ले लिया गया है, sine square theta plus cos square theta अंदर आ जाएगा। अब ये प्लस का है, ये माइनस का, ये आपका कैंसिल हो जाएगा। कैंसिल होने के बाद minus x cube minus x plus x common ले लिया, sine square theta plus cos square theta, ये भी आपका किसके इक्वल होता है, ये वन के इक्वल होता है। तो वन की मल्टीप्लाई एक्स से करोगे तो ये आपका एक्स ही आ जाएगा। यहाँ ये प्लस का एक्स माइनस का एक्स ये कैंसिल हो जाएगा, तो माइनस एक्स क्यूब आपका आंसर आया। जब माइनस एक्स क्यूब आपका आंसर आया तो इसका मतलब ये इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा आपका आ चुका है, which is independent of theta. मैंने पहले ही कहा था कि इसके एक्सपेंडेशन में आपका जो है थीटा नहीं आएगा। एग्जाम्पल नाइन अपना देखिए, इफ ए इक्वल टू, ये आपको ध्यान रखना ये मैट्रिक्स में दिया हुआ है, किस में दिया हुआ है, ये मैट्रिक्स में। Then so that determinants of three A equal to twenty seven determinants of A. तो यहाँ थ्री ए, तो थ्री आप कैसे, पहले आपको करना क्या पड़ेगा, पहले आपको जो मैट्रिक्स दिया हुआ है उसे हम ये मैट्रिक्स में दिया हुआ है इसे हम डिटर्मिनेंट्स में लिख लेंगे। इसका मतलब इस नोटेशन में हम इसको लिख लिया, लिख लिया जाएगा। फिर आपको यहाँ देखिए थ्री ए, Three A. Three A की वैल्यू कैसे निकालेंगे? थ्री की मल्टीप्लाई हम ए से करेंगे। ए आपका ये मैट्रिक्स दिया हुआ है, थ्री की मल्टीप्लाई हर एक एलिमेंट्स से इसमें अंदर कर दी जाएगी। तो ये थ्री आपका आ गया। फिर आपको थ्री ए का डिटर्मिनेंट्स लेना है। अब मैट्रिक्स की जगह डिटर्मिनेंट्स का यहाँ, मैट्रिक्स की जगह डिटर्मिनेंट्स का नोटेशन आएगा यहाँ ऐसे। तो ये डिटर्मिनेंट्स का नोटेशन आया, ये आ चुका है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको हम एक्सपेंड कर देंगे। एक्सपेंड आप आर वन से कर सकते हो। आर वन से जब आप इसे एक्सपेंड करोगे तो ध्यान से देखना स्टूडेंट्स, आप करोगे फर्स्ट में थ्री से, तो जब आप थ्री से करोगे ये कहाँ है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में है, तो ये कैंसिल हो जाएंगे, आपके चारों एलिमेंट्स बाकी आ जाएंगे। इसकी मल्टीप्लाई इससे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे। इसके बाद में आप देखिए ये आपका आएगा। इसके बाद में आपका आने वाला इस जीरो से आप एक्सपेंड करोगे, किससे, जीरो से। जब जीरो से आप एक्सपेंड करोगे तो माइनस जीरो लिया जाएगा। किसके सामने है ये, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, तो जीरो जीरो सिक्स ट्वेल्व यहाँ आ जाएगा। इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी। उसके बाद में फिर थ्री से आपका एक्सपेंड किया जाएगा। इसकी पोजीशन क्या है, A one three, first row third column, तीन और एक चार, ई वन नंबर है तो प्लस थ्री आएगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, जीरो जीरो थ्री जीरो, इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी। तो जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका ये वन जीरो एट आ जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट्स आप देखिए आगे बढ़ते हैं। अभी आपका twenty seven determinants of A इसके इक्वल आना चाहिए, तो आप क्या करोगे, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन आपका सेम रहेगा। डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए मैट्रिक्स को हम डिटर्मिनेंट्स में चेंज कर लेंगे। चेंज करने के बाद ट्वेंटी सेवन आपका बाहर है ही, इसे हम एक्सपेंड कर देंगे आर वन से। जब इसे एक्सपेंड आप आर वन से करोगे, फर्स्ट में तो इस एलिमेंट से होगा, फिर इस एलिमेंट से होगा, फिर आपका ए वन थ्री से होगा। इसे एक्सपेंडेशन करके इसमें इससे आगे क्या होगा, इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, इसकी मल्टीप्लाई इससे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे, इसकी मल्टीप्लाई इससे, माइनस में इसकी मल्टीप्लाई इससे। तो ये आपका आ जाएगा वन फोर जा फोर माइनस जीरो। फिर यहाँ जब जीरो से मल्टीप्लाई से करोगे टोटल जीरो हो जाएगा। यहाँ देखिए जीरो से जीरो की मल्टीप्लाई जीरो, माइनस में जीरो की मल्टीप्लाई वन से जीरो हो जाएगा। जब जीरो की मल्टीप्लाई वन से होगा तो ये सीधा इसने जीरो लिख दिया है, तो ये twenty seven multiply by four ये आपका वन जीरो एट ये आ जाएगा। ये आपकी इक्वेशन सेकंड है, वो आपकी इक्वेशन फर्स्ट थी, वो भी वन जीरो एट था और ये भी आपका वन जीरो एट आ गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, left hand side equal to right hand side. तो आपके बच्चों समझ में आ गया होगा कि हम डिटर्मिनेंट्स को एक्सपेंड कैसे करते हैं। एक बात और ध्यान रखनी है, डिटर्मिनेंट्स हमेशा आपका स्क्वायर में होता है। ये इसमें रो और कॉलम्स की संख्या ऑलवेज इक्वल होती है। इसमें जो भी डिटर्मिनेंट्स आपका दिया हुआ होगा वो आपका टू क्रॉस टू ऑर्डर का दिया हुआ होगा, टू क्रॉस टू ऑर्डर का दिया हुआ होगा, या आपका डिटर्मिनेंट्स थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर का दिया हुआ होगा। डिटर्मिनेंट्स आपका कभी भी वन क्रॉस थ्री ऑर्डर या थ्री क्रॉस टू ऑर्डर ऐसे आपका कभी भी नहीं आता है। डिटर्मिनेंट्स के लिए आपको सेम, इसका मतलब मीन्स क्या है, एम इक्वल टू एन आपका होना चाहिए, मतलब number of rows equal to number of columns आपके होनी चाहिए, तब ही डिटर्मिनेंट्स पॉसिबल है, वरना नहीं है। तो आपको सभी को ये ध्यान से करना है, अपना नोटबुक बना, बना लेनी है, और यदि वीडियो समझ में आया हो तो आपको इसको लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, जिससे आने वाले वीडियो आपके पास समय से पहुंच सके। Thank you.